Good morning all of you. Welcome to online class provided by MDN Public School. So students, देखिए आज मैं आपको English रीडर का लेसन नंबर वन करवाऊंगी, जिसका नेम क्या है, if I knew. If का मीन्स अगर, I mean मैं, न्यू एक न्यू होता है नया। कुछ बच्चे के एन ई डब्ल्यू को क्या बोलते हैं, क्न्यू, पर इसकी राइट प्रोनाउंसिएशन क्या है, न्यू। If I knew, अगर मैं जानता। न्यू का मीनिंग क्या है, जानता। देखिए बेटे, अब वो इसमें क्या जानने की बात कर रहा है। यहाँ पर आपको ये बॉक्स दिया गया है, ये बॉक्स है, इसमें से कुछ स्माइलिंग फेस बाहर निकल कर आ रहे हैं और दूसरी तरफ एक बॉक्स है, उसमें लॉक लगा दिया गया है। फर्स्ट बॉक्स का बॉक्स का तो लॉक खुला तो उसमें से मुस्कुराते हुए चेहरे निकले, लेकिन जो सेकंड बॉक्स है उसे लॉक लगाया गया है और ये आपको सी सी दिखाया गया है, समुद्र का दृश्य दिखाया गया है और उसके बीच में इसे बॉक्स को फेंक दिया गया है। तो चलिए हम चलते हैं अपने स्टेंजा नंबर वन की ओर। If I knew the box where smiles are kept, वो क्या कह रहा है कि अगर मैं किसी ऐसे बक्से को जानता, बॉक्स यानी बक्सा, जहाँ पर क्या है, मुस्कान रखी जाती है, यानी स्माइल्स रखी जाती है। स्माइल्स होता है, स्माइल्स को अंडरलाइन कर लीजिएगा, स्माइल्स होता है मुस्कान। No matter how large the key, matter को अंडरलाइन कीजिए, मैटर होता है मुद्दा, मुद्दा या मामला। फिर ये कोई मामला नहीं था कि उसकी चाबी, की होता है चाबी या कुंजी, वो कितनी बड़ी है। जैसे हम ये कह देते हैं अगर कहीं लड़ाई हो गई, ठीक है, सपोज that आपकी क्लास में ही हो गई लड़ाई, तो क्लास टीचर नहीं थी आपकी क्लास में उस टाइम, तो वो पूछती है कि क्या मैटर है, लड़ाई का मैटर क्या है, मतलब मामला क्या है। अब आपका मैटर का मीनिंग क्लियर हो गया होगा। तो वो फर्स्ट लाइन में क्या कह रहा है कि अगर मैं किसी ऐसे बक्से को जानता जिसमें क्या है, मुस्कान रखी जाती है, तब ये मैटर नहीं करता, तब ये कोई बात नहीं है कि उसकी चाबी कितनी बड़ी है। और strong the bolt I would try so hard, और जो बोल्ट क्या होता है, बोल्ट होता है एक पेंचदार, पेंचदार चीज़ होती है। फिर चाहे वो कितनी ही शक्तिशाली पेंचदार चीज़ हो, मैं उसे खोलने के लिए क्या करूँगा, कड़ी मेहनत करूँगा।
It would open और ये खुल भी जाएगी। I know for me ये कहता है कि ये मेरे लिए खुल भी जाएगी, मैं ये भी बात जानता हूँ। Then over the land and sea broadcast और फिर सभी जगह ओवर the land कहाँ पे? सभी ओवर सभी जगह कहाँ? लैंड भूमि पे और समुद्र में क्या हो जाएगा इस बात का? प्रसारण हो जाएगा मतलब फैल जाएगी ये बात। I would scatter the smiles to play scatter क्या होता है? फैलाना। वो कहता है कि मैं खेलने के लिए हर जगह क्या है, मुस्कान को फैला दूँगा। That the children's face might hold them fast और बच्चों के फेस है जो इसे क्या है, बहुत ही तेज़ी से पकड़ लेंगे। For many and many day और बहुत सारे दिनों के लिए मतलब वो अपने फेस पे क्या कर लेंगे, स्माइल की पकड़ बना लेंगे। तो देखिए, ये आपके स्टेंजा नंबर वन को क्लियर कर दिया। ये इस बॉक्स में से इतनी सारी स्माइल्स निकल कर आई और उसने इसके लिए बहुत मेहनत करना चाहा है कि चाहे इसकी चाबी कितनी पेचदार हो, मुझे खोलने में कितनी मुश्किल आए, मैं खोलूँगा। और वो ये कहता है कि मुझे ये भी पता है ये खुल जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट स्टेंजा को देखिए। If I knew a box that was large enough enough का मीनिंग क्या होता है? काफ़ी। वो कहता है, अगर मैं किसी ऐसे बक्से को जानता जो क्या होता, बहुत बड़ा होता to hold all the frowns meet तो मैं जितने भी गुस्सा करने वाले हैं ना, जो चिड़े रहते हैं, नाक मुँह को सिकोड़ते रहते हैं। फ्रॉन्स का मीनिंग यहाँ पे क्या दिया है? भौहें सिकोड़ने वाले को, ठीक है? तो उन्हें सबको क्या करता? I would gather them every one मैं उन सबको इकट्ठा करता और क्या करता इकट्ठा करके? पहले देखिए उन्हें इकट्ठा कहाँ से करता? From nursery school and street nursery से स्कूल से और गलियों से इकट्ठा करता और इसमें बंद कर देता इस बड़े बॉक्स में। Then folding and holding I would pack them तब मैं इसे क्या करता? फोल्डिंग इसे मरोड़ता और पकड़ता। मरोड़कर और पकड़कर इसमें बंद कर देता और I would pack them यानी बंद कर देता, पैक होता है उसमें बंद करना। And turn the monster key और क्या है? राक्षस चाबी को, मॉन्स्टर होता है राक्षस, उस राक्षस चाबी को क्या करता? घुमा देता, यानी इसका लॉक लगा देता। आ रहा होगा ये आपको समझ। And hire a giant, G I A N T, and hire a giant to drop the box और उसके लिए एक दानव को बुलाता, हायर करता, यानी उसे बुलाता।
To the depths of the depth of the deep deep sea, इसे समुद्र की गहराई में फेंकने के लिए। मतलब वो क्या करता, जो चिड़े रहते हैं, ये तो बुराई है ना, वो कहता खुश रहने वाले लोगों के, जिनके फेस पे स्माइल है, उस उन्हें तो वो बॉक्स से निकालना चाहता था, लेकिन जो चिड़े रहते हैं उन्हें वो क्या करना चाहता था, पकड़कर एक बॉक्स में बंद करके और किसी दानव को हायर करके उसे बुला के उसे समुद्र में क्या है गहराई में फेंक देता, जो कि आपको इस पिक्चर में दिखाया गया है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये तो समझ आए होंगे। अब इसी के बिहाफ पे मैंने कुछ वर्ड मीनिंग लिखे हैं और आप इन्हें अच्छे से लर्न करेंगे और अपनी नोटबुक पर राइट करेंगे। तो देखिए, First word is matter. Matter means बात या मामला। Second is bolt. Bolt means पेंचदार। Third is new. New means जानना। फोर्थ इज ब्रॉडकास्ट यानी प्रसारण करना, फैलाना। स्कैटर, ब्रॉडकास्ट होता है प्रसारण करना या फैलाना, लेकिन स्कैटर का मीनिंग भी क्या है यहाँ पर, फैलाना। फास्ट तेजी से। इनफ काफ़ी, इनफ क्या होता है, काफ़ी। और मॉन्स्टर राक्षस। जाइंट, जाइंट होता है दानव। सो स्टूडेंट, आप जब तक आपका नेक्स्ट टॉपिक नहीं होता इसे अच्छे से कीजिएगा, इसके वर्ड मीनिंग को अच्छे से लिखिएगा और इसी के बिहाफ पे अगर आप कर सकते हैं, आपके पास बुक्स अवेलेबल हैं तो आप बुक वर्क को ज़रूर फिल कीजिएगा। So thank you and have a good day.